दोस्तों, Purana Aadhaar card me documents upload करना जरूरी है, जिससे कि Aadhaar card का डेटा accurate और up to date रहे। UIDAI के तरफ से Aadhar card document update करने की facility 14 June 2024 तक free of cost है। तो Aadhar card document update अपने Smartphone se kaise karenge, आज हम इस video में देखेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले हम अपने फ़ोन का ब्राउज़र ओपन करेंगे और उसमें माई Aadhar Portal ओपन कर लेंगे। इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन है, इसमें हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम अपना Aadhar number, captcha इंटर करने के बाद ओटीपी इंटर करके लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन के बाद आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, सबसे फर्स्ट ऑप्शन आपको दिखाता है document update का। इसमें आप नीचे में देख सकते हैं लास्ट डेट भी लिखा हुआ है कि this service is free of cost till fourteen zero six two zero two four, यानी कि 14 जून 2024 तक document update करने की सर्विस free of cost है। Document update करने के लिए जस्ट इस document update वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको नेक्स्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, लेकिन इससे पहले आप यहाँ पर देख लें कि आपको दो डॉक्यूमेंट्स रेडी रखने हैं, प्रूफ ऑफ एड्रेस और प्रूफ ऑफ आईडी, यानी कि पीओआई एंड पीओए। दो डॉक्यूमेंट्स आपको रेडी रखने हैं। उसके बाद रेडी रखने के बाद जस्ट नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही आपको फिर से यहाँ पर किस तरह से ये पूरा काम करता है, ये पूरा डिटेल आपको यहाँ पर रिटर्न में दिख रहा है। आप चाहें तो इसे पढ़ सकते हैं और अगर आप चाहें तो कंटिन्यू भी कर सकते हैं नेक्स्ट पर क्लिक करके। जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कंप्लीट आपका इंफॉर्मेशन दिखाएगा, जैसे कि name, gender, date of birth, complete address. आपको यहाँ पर टिक करना है I verify that the above details are correct, इस पर आप जस्ट क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही अब आपसे यहाँ पर document upload करने के लिए पूछ रहा है, लिख रहा है कि गाइडेंस फॉर अपलोडिंग डॉक्यूमेंट्स। तो आपका डॉक्यूमेंट का जो साइज होना चाहिए वो मैक्सिमम टू एम बी का होना चाहिए। सपोर्टेड फाइल फॉर्मेट्स है जेपीईजी, पीएनजी एंड पीडीएफ, यानी इनमें से कोई भी एक। अब कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट यहाँ पे लगेगा तो आप देख सकते हैं कि पहले आपको प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी देना है और इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट का लंबा लिस्ट आ जाएगा। तो इनमें से कोई एक डॉक्यूमेंट्स जो आपके पास होगा वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। तो मैं इनके केस में ड्राइविंग लाइसेंस दे देता हूँ। ड्राइविंग लाइसेंस सेलेक्ट करने के बाद जस्ट ओके पर क्लिक करेंगे। उसके बाद व्यू एंड upload documents पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर upload करने के लिए पूछ रहा है तो कंटिन्यू टू upload पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हम अपने गैलरी वाले फोल्डर में जा करके ड्राइविंग लाइसेंस को upload कर देंगे। तो document upload हो चुका है, देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट हो गया है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर पूछ रहा है कि प्लीज़ update address पीओए, यानी कि प्रूफ ऑफ एड्रेस।
देन हम यहाँ पे upload डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे। देन अपने फ़ोन के गैलरी में से document upload कर देंगे। upload करने के बाद यहाँ पर कंसेंट देने के लिए हम जस्ट क्लिक करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। तो अब यहाँ पर कंफर्म करने को बोल रहा है कि please confirm your demographic details in the documents exactly matches with your demographic details in Aadhaar. तो जस्ट ओके पर क्लिक करके कंफर्म कर देंगे। तो अब देख सकते हैं कि यहाँ पर सबमिट करने के लिए बोल रहा है, लेकिन सबमिट करने से पहले यहाँ पर एक मैसेज आ रहा है लिख करके कि dear resident this service is free of cost till चौदह छः दो हज़ार चौबीस। और हमारा जो S R S R N number जो जनरेट हुआ है ये भी आप ऊपर में यहाँ पर देख सकते हैं। तो जस्ट सबमिट पर क्लिक कर देंगे तो हमारा ये document update का रिक्वेस्ट जो है वो सबमिट हो जाएगा। और ये देखिए सबमिट हो चुका है। सबमिट के बाद हम यहाँ से डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट पर क्लिक करके एक्नॉलेजमेंट डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद ये हम अपने पास रख सकते हैं फ्यूचर रेफरेंस के लिए, ये भी चेक करने के लिए कि हमारा अपडेट सक्सेसफुली हुआ है या नहीं हुआ है। तो इस तरह से आप अपने Aadhaar card में documents upload कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। 14 जून 2024 तक का चल रहा है, उसके बाद आपको चार्ज पे करने होंगे। तो चलिए आज तक के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें और इसी तरह के वीडियोज़ के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें।